Hello Friends अज इस session में हम डिस्कुस करेंगे versus puls के बारे में हम इस session में देखेंगे कि हमारी body में, जो 8 locations पे जहां से हम pulse palpate कर सकते हैं हम ने जल की वहम देखते हैं ठीक, यह करके हम सभी को देखेंगे description से हम आपको मैं बिता हूंग कि कहां पे आप कैसे palpate कर सकते हैं introduction it is a thrombic sensation that can be palpated over a peripheral artery these are palpable when blood is ejected from left ventricular into aorta and when the heart contracts systemic distension of artery followed till capillaries the pulse can be palpated anywhere from where artery passes over a solid structure such as bone or cartilage हमारा क्या होता जब भी हमारा heart blood pump करता है तो जब वो pump करता है तो हमारी जो arteries होती है वो distend हो जाती है जब arteries distend होती है तो उनका distension जो होता है वो एक electrical activity उन में pass out होती है जब तो को capillaries तक नहीं पहुंसती वो arteries जहां-जहां से pass out होती है वहां वहां पर उनको feel कर सकते हैं ठीक है तो जब arteries में नहीं है किसी बोनी इस्ट्रक्ट्चर की ऊपर से pass out होती है वहां पर मेली इसली पालपेट कर पाते हैं ठीक है हम इस्टाइट करते हैं कि करके हम देखते हैं एट्स को देखेंगे सबसे पहला टेमपोरल पल्स होता है वह हम टेमपोरल आर्ट्री वहां से सप्लाइब करते हैं उसको लोकेशं में करें भीक्तों आहिए ह्माहरा एरिया देख सकते हैं आप लोग ये इस जगहां पर हम पालपेट करते हैं यह वाई अजँков पवाणी है यहां पर हम पालपेट करेंगे में ली ठीक है यह हमारी लोकेशन है यह हमागी हो टेंपुरल पल्स अगला हमारा करोटैट पल्स इट इस सप्पलाड बाकरेट होती है हमारी मेजर आर्ट्री होती मेंली जब किसी भी इंडिविजजोर कीद्डेथ या कुछ भी चेक करना हो था में लिए इसी आट्री को में लिए हम चेक करते हैं सबसे पहले हम देख सकते हैं हमारी जो नेक होती है यह हमारी ट्रैकिया है ट्रैकिया के साइड वाइस यह सप्लाई होती है ठीक है यह देख सकते हैं हम इंडिविजल के साइड में इसे पालपेट कर रह है ये इसरी palpate भी हो जाती है अगला हमारा भ्रेक्यल पल्स एटी सप्लइड बार ब्रेक्यल आलर्ट्री हमारा यह ब्रेक्यल पल्स होती हमारा यह जो हैंड का little finger वाली साइड होती है हमारा यह pokémonर का हैं humor के साइड पर हमारा यह जो little FINGर की chat और होती यहां पर इस साइड पर हमारा एल्बो के कॉर्णर पर इनर साइड पर में पालपेट होती इसली मेरा मतलब यह है कि जो आर्ट्री होती ब्रेकिल आर्ट्री यह मेंली हमारी हैंड के इनर आस्पेक्ट आफ एल्बो में में इसली पालपेट हो जाती है ठीक है अगला रेडियल पल्स यह हमारी thumb के side पे present होती है हम वहाँ पीजली से palpate कर पाते है जिसे हम पिच्चर में देख सकते है अगला femoral pulse इट इस supplied by femoral artery हम देख सकते हैं पिच्चर में हमारी यह हमारी femoral artery supply होती है यहाँ पे हम इसे easily palpate कर पाते है ठीक है यह देख सकते हैं individual यहाँ पर palpate कर रहा है इस से मिज़ि समा सकते है कि individual में हम कहां पर palpate करेंगे अगला हमारा popolitial birth इस supplied by popolitial artery इस picture में देख सकते हैं आप की location कहां पर पेशन में palpate करेंगे यह देख सकते हैं middle में यह हमारा middle area भहां आप हम इसे पालपेट करेंगे ठीक है अगला है पॉस्टियर टीबिल वल्स इस अप्लाइड पॉस्टियर टीबिल आर्ट्री हमारी हम जो है पॉस्टियर टीबिल आर्ट्री होती है पॉस्टियर पॉस्टियर टीबिल आर्ट्री होती है पॉस्टियर पॉस्टियर टीबिल अगर हमारा आती है यह हमारी फूट के अपक्राइब साइड में यह हमारी दोसरे शचाय। अने हमेशली दिख सकते हैं। मैंने हर एक पिक्चर में पेशन्ट एक individual patient को लेकर आप लोग को समझाया कि हम किस location पर identify कर सकते हैं उस pulse को ताकि आप लोग कभी भी जब patient में पालपेट करने कोशिच करें तो आप वहां पे इसली इसको मैच आउट कर पाएं ठीक है अगर आप चाहो तो इस सभी पलसेस को आप अपनी बॉड़ी पार्ट पे अपलाई कर सकते हो अपनी सारी पलसेस को अपनी लोकेशन पे पालपेट कर सकते हो आज का सुझ महीं पैंट करते हैं थैंक यू